आशीष है हमारे साथ तैयार बताने के लिए कि यहाँ पर क्या कुछ हो रहा है और दिल्ली एनसीआर यहाँ पर रियल एस्टेट में कुछ खास एक्शन भी आपको आते हुए दिख रहा है। आशीष बताइए क्या हो रहा है यहाँ पर?
अंशु, एनसीआर का मार्केट काफी खास है और एनसीआर में अगर आप देखें तो गुरुग्राम का मार्केट सबसे ज्यादा हॉट और बजिंग फिलहाल नजर आ रहा है। कुछ बड़े प्रोजेक्ट अभी थोड़े दिन पहले लॉन्च हुए थे इसी महीने में और जैसे लॉन्च होते हैं तुरंत के तुरंत पूरी तरीके से सोल्ड आउट हो जाते हैं। लिस्टेड कंपनीज के प्रोजेक्ट्स में मैं अगर आपको बताऊं तो गोदरेज प्रॉपर्टीज के, मैक्स एस्टेट्स के और सिग्नेचर ग्लोबल तीनों के जब बड़े प्रोजेक्ट्स लॉन्च हुए गुरुग्राम में तो जिस दिन लॉन्च हुआ है उसी दिन पूरी तरीके से अगर आप देखें तो सोल्ड आउट हो जाते हैं। और पिछले तीन साल में अगर आप देखें तो दस हजार से ज्यादा यूनिट ऐसे बिके हैं जिनकी वैल्यू पांच करोड़ से ऊपर की है। और टोटल जो गुरुग्राम के मार्केट में बिक्री होती है इसमें तीस से लेकर चालीस प्रतिशत का योगदान वो फ्लैट्स, वो अपार्टमेंट्स का होता है जिनकी वैल्यू पांच करोड़ से ज्यादा होती है। और इसके पीछे कारण ये कि एक तो देखिए घर खरीदार, इनका तो इंटरेस्ट लगातार प्रॉपर्टी के मार्केट में बना हुआ है, लेकिन साथ में अगर आप देखें तो गुरुग्राम के मार्केट में बड़ा निवेश भी करना चाहते हैं, जो रियल एस्टेट में निवेश करना चाहते हैं वो भी इस मार्केट को काफी ज्यादा पसंद करते हैं। लेकिन जो लिस्टेड स्पेस के स्टॉक्स हैं इनके लिए एक बड़ा ट्रिगर ये बन रहा है कि ये जो सेकेंड हाफ है फाइनेंशियल ईयर का, ये लॉन्चेस के लिहाज से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट और बहुत ज्यादा लॉन्चेस जो है इस एरिया में लाइंड अप है। और अब तक का ट्रेंड बता रहा है कि जैसे ही प्रोजेक्ट पूरी तरीके से कंप्लीट होने आता है पूरी तरीके से सोल्ड आउट हो जाता है। सबसे पहले अगर आप देखें तो नॉर्थ के मार्केट में सबसे बड़ा है डीएलएफ और इनकी सेकेंड हाफ की जो ग्रॉस डेवलपमेंट वैल्यू प्रोजेक्ट की निकल कर आ रही है साढ़े ग्यारह हजार करोड़ की है, सिर्फ अगले छह महीने के मैं आपको बता रहा हूं। प्रेस्टीज एस्टेट्स की बात करें तो इन्होंने भी जब साउथ के बाद अब यहां पर पकड़ की है नॉर्थ में, तो गुरुग्राम के मार्केट में काफी बड़े लॉन्चेज हैं। तेरह हजार एक सौ करोड़ की ग्रॉस डेवलपमेंट वैल्यू इनकी लाइंड अप है। शोभा कंपैरेटिवली थोड़ा सा कम है, पंद्रह सौ करोड़ के आसपास है। ओबरॉय रियल्टी की सात हजार करोड़ है और सिग्नेचर ग्लोबल यहां पर भी सत्ताईस सौ करोड़ की जीडीवी लाइंड अप है। तो बड़े लॉन्चेज हैं और बड़ा एक्शन आपको आगे जाके रियल एस्टेट स्टॉक्स में नजर आएगा।